आज की जो वैकेंसी है ये आपको DRDO की तरफ से आ रही है। DRDO की तरफ से न्यू वैकेंसी है जिसके बारे में आपको इस Video में बताने वाला हूँ। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे तो जरूर से इसको अप्लाई कीजिएगा। और टेक्निकल फील्ड की जो भी सारी वैकेंसी आती थी डिप्लोमा, बी बी टेक और आईटीआई वालों के लिए इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहती है और आगे भी मिलती रहेंगी। तो उसके लिए चैनल को Subscribe करके जरूर से रखिएगा ताकि जब भी मैं Video अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। बात करें इसमें कौन कौन से ब्रांच के लिए वैकेंसी है तो ये सभी ब्रांच है जैसे कि mechanical, naval architecture, computer science engineering, electronics and communication engineering, electronics and instrumentation engineering और triple E electrical and electronics engineering. ये सभी ब्रांच से अगर आप लोग बी बी टेक कर रखे होंगे तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल है। और अगर आपका ब्रांच इसमें नहीं है तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर से बताइएगा ताकि आने वाली जो वैकेंसीज होंगी आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद ये डिप्लोमा वालों के लिए जिसमें कि computer science engineering, chemical engineering, electrical and electronics, electronics and instrumentation, commercial and computer practice और मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ये सभी ब्रांच से अगर आप लोग डिप्लोमा कर रखे हैं तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। ये डिप्लोमा वालों के लिए, इसमें भी फ्रेशर एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद जो है ये आईटीआई वालों के लिए, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं CNC operator, computer operator and programming assistant, electrician, welder, gas and electric में टर्नर और फीटर, ये सभी से अगर ट्रेड से अगर आप आईटीआई कर रखे हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो आने वाले जो वैकेंसीज होंगी आपसे रिलेवेंट पाने के लिए आप लोग कमेंट सेक्शन में जो भी आपका ब्रांच हो, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा किए हैं, कौन ब्रांच से आप बी बी टेक किए हैं या कौन से ट्रेड से आईटीआई किए हैं, जरूर से बताइएगा ताकि आने वाले वैकेंसीज आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। Only diploma, B B tech और आईटीआई वालों के लिए ही मिलती रहती है। ये जो नोटिफिकेशन पीडीएफ है आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा, तो उसका जो लिंक है Video के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में दिया गया है, जरूर से ज्वाइन होकर के रहिए। और बहुत सारे ऐसे अपडेट आते हैं जिनका मैं Video नहीं बना पाता हूँ, वो भी आपको हमारे टेलीग्राम या WhatsApp Group में मिलती है, तो उसका जो लिंक है दिया गया है, जरूर से ज्वाइन होकर के रहिएगा। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और ये जो नोटिफिकेशन है आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा, उसका जो लिंक है Video के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में दिया गया है। ये वैकेंसी अभी आपको आ रही है DRDO की तरफ से, यह आता है government of India ministry of defence के अंदर में defence research and development organisation, और उसके अंदर में आता है naval science and technological laboratories. ये है आपका विशाखापट्टनम में, इसके तरफ से वैकेंसी अभी यहाँ पर आ रही है। लोकेशन इसकी विशाखापट्टनम यहाँ पर रहने वाली है। एडवर्टाइजमेंट यहाँ पर देख सकते हैं, इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पर दिया गया zero one two zero two three. इसमें अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट किया गया जो कि आप देख सकते हैं। इसमें आपको डिप्लोमा, ग्रेजुएशन और आईटीआई तीनों वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर बहुत सारे ब्रांचेज हैं। ये वैकेंसी आपको अप्रेंटिस के पोस्ट पे यहाँ पर आउट की गई है, तो जो भी से कैंडिडेट हैं जो अप्रेंटिस अभी तक नहीं किया या करना चाहते हैं तो आप ज़रूर से कर सकते हैं। जब भी आप पास आउट हुए हैं उसके अगले तीन साल के अंदर में ही कर सकते हैं और आप अपने लाइफ टाइम में एक ही बार अप्रेंटिस कर सकते हैं। तो ये अप्रेंटिस एक्ट है जिसको आपको ध्यान में रखना है। आपको DRDO से अप्रेंटिस करना बेनिफिशियल रहेगा क्योंकि DRDO में आपको बहुत सारी वैकेंसी आती रहती है और जो अप्रेंटिस किए रहते हैं उन लोगों को बेनिफिट मिलता है। तो अगर आप लोग अभी न्यूली पास आउट हुए हैं तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कि ग्रेजुएट, डिप्लोमा और आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं। आप कौन से ईयर में पास होने चाहिए तो दो हज़ार इक्कीस, बाईस और तेईस में अगर आप पास हुए हैं तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। आप जो है इंडियन नेशनल से बिलोंग करने चाहिए, नहीं कि आप ऑल इंडिया से कहीं से भी बिलोंग करते हैं, जरूर से आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, जरूर से आप इसमें एलिजिबल हैं। कौन कौन से यहाँ पर ब्रांचेज हैं तो मैंने आपको डिटेल्स में बता ही दिया, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप बी बी टेक में है तो ग्रेजुएट अप्रेंटिस बोला जाता है, टेक्नीशियन अप्रेंटिस डिप्लोमा वालों के लिए बोला जाता है और आईटीआई में ट्रेड अप्रेंटिस बोला जाता है। बी बी टेक में ये सभी ब्रांच है, मैकेनिकल, नेवल, उसके बाद यहाँ पर computer science, electronics and communication, electronics and instrumentation, electronics and electronics engineering, electrical and electronics engineering, triple E. तो ये सभी ब्रांच से अगर आप लोग कर रखे हैं बी बी टेक तो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। ट्वेंटी एट वैकेंसी है और यहाँ पर नाइन थाउजेंड पर मंथ आपकी स्टिपेंड मिलने वाली है। टेक्नीशियन की बात करें तो यहाँ पर डिप्लोमा अप्रेंटिस में कंप्यूटर साइंस, उसके बाद chemical, electrical and electronics engineering, electronics and instrumentation, commercial and computer practice और मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ये सभी ब्रांच से अगर आप लोग कर रखे हैं डिप्लोमा तो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। ट्वेंटी थ्री इसमें पोस्ट दी गई है और यहाँ पर एट थाउजेंड पर मंथ आपकी स्टिपेंड मिलने वाली है। अब बात करते हैं यहाँ पर आपको आईटीआई या ट्रेड अप्रेंटिस की। इसमें आपको ये सभी ट्रेड दी गए जिसमें कि CNC operator, computer operator and programming assistant, electrician, welder, gas and electric, turner, fitter और मैकेनिक्स। इसमें टोटल इलेवन वैकेंसी है और यहाँ पर आपको सभी मिलाकर के सिक्सटी टू पोस्ट पे ये वैकेंसी यहाँ पर आउट की गई है। तो इनमें से किसी भी पोस्ट में अगर आप बिलोंग करते हैं, एलिजिबल हैं, इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मैच करते हैं तो ज़रूर से आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो सभी का जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है जाइए वहाँ पर नोटिफिकेशन नाम से लिंक होगा, उस पर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ से भी आप इसको देख सकते हैं या आप इसके Official Website से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जहाँ से आपके लिए सूटेबल हो वहाँ से आप इसको कर सकते हैं। एक चीज़ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान देना है कि जो भी कैंडिडेट हैं जो कहीं पर भी अगर आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो आपको नेट्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना जरूरी होता है। तो अगर आप लोग नेट्स पोर्टल पर अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो आप लोग हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, मैं वीडियो उस पर बना चुका हूँ। आपको प्लेलिस्ट में पाँच छः वीडियोज़ मिल जाएंगे जिसमें कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे वैकेंसी को अप्लाई करना है, कैसे जॉब को सर्च करना है, आपको वैकेंसी को नेट्स पोर्टल के थ्रू अप्रेंटिस वैकेंसी को, तो आप वहाँ पर जा करके देख सकते हैं, आप सीख सकते हैं। और अगर आप लोग आईटीआई होल्डर्स हैं तो आईटीआई होल्डर्स के लिए ये वेबसाइट है W W W dot apprentice India dot G O V dot in. ये अप्रेंटिस वालों के लिए, ये आईटीआई अप्रेंटिस वालों के लिए और डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए नेट्स पोर्टल है। तो आप गूगल में भी सर्च कर सकते हो नेट्स लिख करके, तो वहाँ पर आ जाएगा। रेगुलर कैंडिडेट जो भी हैं, जो दो हज़ार इक्कीस, बाईस और तेईस में पास हुए हैं, वही लोग इसमें एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। अगर आप लोग इसके अलावा किसी दूसरे ईयर में पास आउट हुए हैं तो आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं है, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ये अप्रेंटिस ट्रेनिंग की जो आपको वैलिडिटी होती है ट्वेल्व मंथ की होती है। ट्वेल्व मंथ्स आपके ये यहाँ पर आप लोग अगर सिलेक्ट होते हो तो ट्वेल्व मंथ्स आपको ये काम सिखाएंगे जो भी रहता है। उसके बाद इस दौरान आपको जो आठ हज़ार नौ हज़ार स्टिपेंड है वो आपको मिलेगी। उसके बाद आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड की जाती है, वो सर्टिफिकेट आपके लिए हमेशा के लिए वैलिड रहेगा, जिसमें आपको अप्रेंटिस आप कंप्लीट किए हैं उसका सर्टिफिकेट आपको दी जाती है नेट्स पोर्टल के थ्रू। और कहीं पर भी अप्रेंटिस के थ्रू जब भी वैकेंसी आती है जिसमें अप्रेंटिस वालों के लिए बेनिफिट दिया रहता है तो उसमें आप लगा करके अपना बेनिफिट ले सकते हो।
अब बात करते हैं कि अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने के लिए मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या हमारे टेलीग्राम पर इसका एक पीडीएफ दिया गया है। इस पीडीएफ को आपको ट्रूली फिलअप करना है। ये इसका एनेक्सर वन है, देख सकते हैं। इसमें आपको सभी कुछ फिलअप करना है। यहाँ पर आपको फ़ोटो चिपका देने हैं। यहाँ पर आपको अपना ब्लॉक लेटर में नेम, डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद यहाँ पर आपको फादर्स या मदर्स नेम, मम्मी या पापा का नाम डाल देना है। उसके बाद किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाह रहे हैं, address for communication, mobile number, email ID, ये सभी चीज़ आपको डाल करके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स फिल कर देने हैं। एक्सपीरियंस अगर आपके पास कुछ होगा तो यहाँ पर डाल दीजिएगा। एक्सपीरियंस वालों को अप्रेंटिस करना अलाउड नहीं होता, तो आप यहाँ पर इसको खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर नेट्स पोर्टल का रजिस्ट्रेशन आईडी जो भी है यहाँ पर आपको डिटेल्स डाल देना है और सिग्नेचर कर देना है और इसका स्कैन करके आपको इस ईमेल एड्रेस पर सेंड कर देना होगा। आप ऑनलाइन इसको अप्लाई कर सकते हैं, कहीं पर भी ऑफलाइन विजिट करने की ज़रूरत नहीं है। उस एप्लीकेशन को आपको फिल कीजिए, उसके बाद उसको स्कैन कीजिए, जो भी सारे डॉक्यूमेंट्स हैं सभी को एक पीडीएफ फॉर्मेट में बनाइए और इस ईमेल एड्रेस पर आप सेंड कर दीजिए। ये ईमेल एड्रेस यहाँ पर दिया गया है admin dot D E P T dot N S T L at the rate G O V dot in. तो ये ईमेल एड्रेस पर आपको सेंड कर देना है। उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है। तो ये इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो कि मैंने आपको बताया। बात करें इसकी लास्ट डेट कब तक रहने वाली है, तो ये DRDO का Official Website के करियर सेक्शन में वैकेंसी यहाँ पर दी गई है। और इसकी लास्ट डेट की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं twenty eight of June twenty twenty three तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो ये इसका लास्ट डेट है। इस डेट से पहले ज़रूर से आप इसमें अगर इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। यहीं से इसका एप्लीकेशन फॉर्मेट या पीडीएफ है, सभी कुछ यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया हूँ या कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में। तो टेलीग्राम पर जाइए, वहाँ पर आपको हमारा चैनल मिल जाएगा, वहाँ पर आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। सभी पीडीएफ जो भी आता है मैं वहाँ पर डाल देता हूँ, नोटिफिकेशन भी जो भी आती रहती है मैं वहाँ पर डाल देता हूँ। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी अगर रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछिएगा, मैं ज़रूर से आपका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और कमेंट सेक्शन में जो भी आपका ब्रांच हो, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा किए हैं, कौन ब्रांच से बी बी टेक किए हैं या कौन से ट्रेड से I T I किए हैं, ज़रूर से बताइएगा, ताकि आने वाली वैकेंसी आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिलेगी।